तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक जबरदस्त historical action drama film Thunglan के बारे में, जिसमें आपको मिलेंगे इंटेंस बैटल सीन्स, धोखा और एक ब्रेव वॉरियर की कहानी। ये स्टोरी आपको पुराने जमानों के एक ट्राइबल किंगडम में ले जाएंगे, जहां एक हीरो अपनी मिट्टी और लोगों के लिए अपना सब कुछ दांव पे लगा देता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं Thunglan की कहानी। एक ऐसा गांव जिसके बीचों बीच सोने का पहाड़ है, फिर भी लोग भूखे प्यासे तड़प तड़प कर मर रहे हैं, लेकिन किसी में इतनी हिम्मत नहीं है जो उस पहाड़ के पास भी जा सके। Thunglan movie की शुरुआत बेपुर गांव को दिखाते हुए होती है, जहां हम थंगला को देखते हैं जो अब तक सोया होता है। उसकी पत्नी गुणवती उसे डांट रही होती है और कहती है, देखो तो इस आदमी को अभी तक सो रहा है। गाँव के सभी मर्द खेत में काम करने चले गए हैं और ये महाशय अभी तक बच्चों के साथ सो रहे हैं। कोई शर्म लिहाज तो है नहीं, सब खेतों में काम कर रहे होंगे और तुम लोटा लेकर उन्हीं के बीच बैठ जाना। थंगला अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था। पांच बच्चे होते हैं, जिसमें से उनके बड़े बेटे का नाम अशोक था। गांव में सिर्फ थंगला के पास ही अपनी जमीन थी जहां वो खेती करता था। बाकी जितनी भी जमीन थी वो जमींदार की थी, जिस पर गांव के सभी लोग मजदूरी करते थे। इस बार थंगला की फसल बहुत अच्छी हुई थी। थंगला भगवान की पूजा करने इन फसलों को अपने परिवार के साथ काटना शुरू करता है। रात में सभी कटी हुई फसल को एक जगह इकट्ठा करके वहीं खेत में साथ सोने जा रहे होते हैं, मगर उसके बच्चे उसे सोने नहीं देते और एक कहानी सुनाने को कहते हैं। थंगला अपने बच्चों से बहुत प्यार करता था, इसलिए वो उन्हें मना नहीं कर पाता और अपने परदादा की कहानी सुनाने लगता है। बहुत साल पहले जंगलों, पर्वतों और नदियों के पार एक जगह थी जिसका नाम अनामलाई था। ये जगह हाथी जैसे दिखने वाले पहाड़ के पास थी। एक दिन हमारे राजा एक बड़े बड़े युद्ध में विजय प्राप्त कर अपनी विशाल सेना के साथ अपने राज्य लौट रहे थे। रास्ते में मेरे परदादा, जिनका नाम कराया था, अपने सभी साथियों के साथ पुनर् नदी से सोना छान कर निकाल रहे थे। जब राजा को ये पता चला कि ये लोग सोना निकाल रहे हैं तो राजा को गुस्सा आ गया। वो बोले, ये लोग हमारे नदी से सोना निकाल रहे हैं बिना हमसे पूछे। फिर कुछ सैनिक मेरे परदादा कराया को बंदी बनाने के लिए जाते हैं, मगर वो उन सभी को मार देते हैं और फिर खुद राजा के पास जाते हैं, जिनकी पोटली सोने से भरी होती है। वो राजा से कहते हैं, राजा सोना ना मेरा है ना तुम्हारा है, जो इसे निकाल पाए सोना उसका है। पोटली में भरे सोने को देखकर राजा अपने सैनिकों को आदेश देता है, सैनिकों जाओ और नदी से सोना निकाल कर लाओ। सैनिक नदी में जाते हैं और सोना छानने लगते हैं, लेकिन लाख कोशिश करने के बाद भी उन्हें सोने का एक टुकड़ा भी नहीं मिलता। तभी राजा का एक पंडित एक सुंदर मोर को देखता है और उसका पीछा करता है। वो मोर सीधा एक सोने के पहाड़ में जाकर बैठता है। सोने के पहाड़ को देखकर पंडित हैरान रह जाता है और राजा को वो पहाड़ दिखाता है। राजा सोने के पहाड़ को देखकर चौकाचौक हो जाता है और अपने सैनिकों को उसे लाने के लिए भेजता है। तभी मेरे परदादा कराया राजा को सतर्क करते हैं, ये पहाड़ नहीं, ये विनाश है महाराज, यहाँ से आज तक कोई जीवित नहीं लौटा। लेकिन राजा उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता और अपने सैनिकों से कहता है, जाओ और सोना लेकर आओ। जैसे ही सैनिक सोने के पहाड़ के पास पहुँचते हैं, उन पर बहुत सारे सांप और भालुओं का हमला हो जाता है, जिससे सभी सैनिक पलक झपकते ही मारे जाते हैं। सैनिकों को मरता देख राजा डर जाता है। तब कराया राजा को बताता है कि इस सोने की रक्षा एक मायावी औरत करती है जिसका नाम आरती है। जब तक वो जीवित है इस सोने को कोई नहीं ले जा सकता। लेकिन राजा को सोना किसी भी तरह से चाहिए था, इसीलिए वो कराया से उस मायावी औरत को मारने के लिए कहता है। बदले में राजा उसे वो सारी जमीन देने का वादा करता है जिसे हमने हथिया लिया था। कराया अपने कुछ साथियों के साथ बड़े ही सावधानी से उस जगह जाता है जहां उनकी और मायावी औरत के आदमियों में एक खतरनाक लड़ाई होती है। आखिर में कराया उस मायावी औरत के पेट में भाला मार देता है जिससे वो मर जाती है। उसका खून जहाँ तक गया होता है वो सारी जमीन सोने में बदल जाती है। अब कहानी शिफ्ट होते हैं प्रेजेंट में, हम ठंगला को देखते हैं जो इसके आगे की कहानी सुनाने जा रहा होता है। तभी जमींदार का एक आदमी उनकी कटी हुई फसल पर जलता हुआ मसाल फेंक देता है, जिससे सारी फसल जलने लगती है। अगली सुबह जमींदार ब्रिटिश नियमों के अनुसार थंगला से टैक्स के तौर पर दस पगोड़ा और अस्सी बर्तन अनाज मांगता है, मगर ठंगला टैक्स नहीं दे पाता, जिसके कारण जमींदार उसकी जमीन छीन लेता है और उसे उसी जमीन पर मजदूरी करने पर मजबूर कर देता है। गांव में किसी के पास भी खुद की जमीन नहीं थी, जिसका फायदा उठाकर जमींदार उन्हें बहुत कम तनख्वाह में काम करवाता था और देखते ही देखते गांव के हालात बद से बदतर हो गए। कुछ दिनों बाद गांव में लॉर्ड क्लेमेंट नाम का एक अंग्रेज आता है, जो गांव के सभी मर्दों को अपने साथ सोने की खुदाई के काम में जाने को कहता है। इसके बदले में वो सभी को गुप्त खाना और एक पगोड़ा देने का वादा करता है। काम के सभी लोग सोने की खुदाई की बात सुनकर वहां से भाग जाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता था कि वहां भूत रहता है जो सभी को मार देता है। लेकिन अगली सुबह हम गांव के सभी मर्दों के साथ थंगला और उसके बेटे अशोका को देखते हैं, जो अंग्रेज के साथ सोने की खुदाई करने के लिए जा रहे होते हैं। क्लेमेंट सोने की तलाश में उन्हें नदियों और जंगलों के पार एक ऐसी जगह लेकर जाता है जहां दूर दूर तक कोई नहीं होता। यहाँ पर ये लोग जगह जगह पर खुदाई करके थक जाते हैं, मगर इन्हें सोने का एक छोटा सा टुकड़ा भी नहीं मिलता। थंगला अपने परदादा की कहानी के अनुसार क्लेमेंट को बताता है कि सोना या नहीं बल्कि हाथी जैसे दिखने वाले पहाड़ के पीछे है। क्लेमेंट थंगला की बात पर विश्वास करता है और उसके साथ उस हाथी जैसे दिखने वाले पहाड़ के पास आ जाता है। लेकिन पहाड़ के पास पहुंचते ही थंगला को खतरे का एहसास होता है, जो क्लेमेंट को अपने पंजों से मारकर जख्मी कर देता है, मगर थंगला किसी तरह तेंदुए से लड़कर उसे मार देता है। इससे पहले कि और कोई खतरा आ जाए, ये लोग पहाड़ी की तरफ भागने लगते हैं, जहां हम उस मायावी औरत की बेटी को देखते हैं जो अब सोने की रक्षा करती है। सोने की रक्षा करने के लिए वो लोग इन पर हमला कर देते हैं, जिसमें थंगला अपनी जान बचाने के लिए उस मायावी औरत की बेटी को गोली मार कर घायल कर देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि थंगला के बेटे अशोका को पीछे किसी कुएं से एक संत की मुंडी मिली थी और यहाँ उसे उसका पूरा शरीर मिल जाता है। संत की मूर्ति को देखकर थंगला को पूरा विश्वास हो जाता है कि सोना यही इसके नीचे है और बिल्कुल ऐसा ही होता है। उन्हें मूर्ति में थोड़ा सा सोना मिलता है। जब क्लेमेंट चेक करने के लिए उसे आग में पिघला जाता है तो इस शुद्ध सोने को देखकर वो बहुत खुश होता है। अगले दिन क्लेमेंट सोने ढूंढने की खुशी में थंगला को अपने जैसे कपड़े देता है, जिसे पहनकर थंगला अपने गांव जाता है। थंगला को कपड़ों में देखकर उसकी पत्नी खुशी से रोने लगती है। इसके बाद थंगला पूरे गांव वालों को मनाकर अपने साथ सोने की खुदाई करने के लिए वहां लेकर आता है। अब गांव के सभी लोग खुदाई करके थोड़ा थोड़ा सोना निकालने लगते हैं और अंग्रेजों से मुफ्त में खाना और पैसा लेने लगते हैं। मगर हर रात थंगला को वो मायावी औरत की आत्मा दिखती है जो उसे वहाँ से सोना ना निकालने को कहती है। थंगला उसे अपने मन का भ्रम समझकर ध्यान नहीं देता। लेकिन अगले दिन सुबह आर्थर नाम का एक अंग्रेज एक जगह बहुत सारा सोना देखता है, लेकिन जब वो उसे निकालने की कोशिश करता है तब वहाँ से बहुत सारे सांप निकलने लगते हैं जो उसे काट लेते हैं। सांपों को देखकर सभी गांव वाले वहाँ से भागने लगते हैं और वहाँ एक सांप थंगला की बेटी को काट लेता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। अब हम देखते हैं कि सांपों के निकलने के बाद वहाँ से एक जरा सा भी सोना नहीं निकलता है। सभी लोग खुदाई कर करके थक जाते हैं और सोना ना मिलने पर ना तो उन्हें पैसा मिल रहा था ना ही खाना। आखिरकार सभी लोग काम करना छोड़ देते हैं। तभी गांव वालों को एक जंगली भैंसा दिखता है, जिसका शिकार करने के लिए ये लोग उसके पीछे भागते हैं। जैसे तैसे से थंगला वैसे को मार देता है और बहुत दिनों बाद सभी अच्छे से खाना खाते हैं। अगली सुबह उठकर उस पहाड़ को देखकर अपने परदादा की कहानी के सोने के पहाड़ के बारे में याद करता है और गांव वालों से कहता है कि इसके आसपास अब खोदते खोदते अचानक एक छोटा सा पहाड़ का टुकड़ा नीचे गिर जाता है, जिसे पहाड़ के नीचे जाने का रास्ता मिल जाता है और उन्हें वहाँ सोना मिल जाता है। सभी लोग सोने को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं और आपस में लड़ने लगते हैं, लेकिन तभी सभी का ध्यान उस सोने पर पड़ता है जो बहुत आसानी से टूट रहा था। इसे देखकर सब समझ जाते हैं कि ये सोना असली नहीं नकली है। सभी को पता चला है कि ये मायावी लड़की की बेटी के जाल में फंस गए हैं। अब वहाँ सोने की रक्षा करने वाले कबीले के लोग आ जाते हैं और हम देखते हैं कि उस मायावी औरत की आत्मा उसकी बेटी के शरीर में प्रवेश कर चुकी है। उसके बाद इन लोगों के बीच लड़ाई होती है, जिसमें मायावी औरत अपनी शक्तियों से ऐसी आवाज निकालती है कि सभी के कान फटने लगते हैं। तभी थंगला को फ्लैशबैक आने लगते हैं कि वो और कोई नहीं बल्कि सोने की रक्षा करने वाला है। उसके परदादा पर परदादा सभी सालों से सोने की रक्षा करते आए थे। तभी क्लेमेंट मायावी औरत को मारने वाला होता है, लेकिन थंगला उसके बचाव में आकर क्लेमेंट से लड़ने लगता है। लड़ाई में क्लेमेंट थंगला को जख्मी कर देता है और मायावी औरत के पेट में बार करता है, जिससे उसका खून गिरने लगता है। इसे देखकर थंगला मायावी औरत से माफी मांगता है और क्लेमेंट को मार देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि मायावी औरत के खून से सारा सोना असली हो गया था। उसका कुछ हिस्सा मायावी औरत थंगला को दे देती है, जिससे गांव के सभी लोग अपना कर्ज चुकाकर एक नई शुरुआत कर सके। तो बस यहीं पर खत्म होती है हमारी ये प्यारी सी मूवी एक्सप्लेनेशन। तो दोस्तों, अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन पे ऑल को टच करके प्रेस करें ताकि आपको हमारे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। आपके सपोर्ट से हमें मोटिवेट मिलता है और हम आपके लिए और भी इंटरेस्टिंग कंटेंट लेकर आते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।